जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। और आज हम बात करेंगे बिहार में बीपीएससी परीक्षा को लेकर। BPSC TRE एग्जाम हुए हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम का अब फाइनल आंसर की दिया गया है। सब कोई RESULT का इंतजार कर रहा था यहाँ पे, तो अभी RESULT ना देकर जो है यहाँ पे आप लोगों का फाइनल आंसर की दे दिया गया है। ठीक है, चलिए यहाँ पे आप लोगों को ये तीसरी बार आंसर की दिया गया है। पहला औपबंधिक आंसर की दिया गया था, उसमें छात्रों ने आपत्ति दर्ज किया था। दूसरा औपबंधिक आंसर की दिया गया था, उसमें भी छात्रों ने आपत्ति दर्ज की थी। लेकिन अब ये तीसरा आंसर की दिया गया है और ये फाइनल आंसर की है, इसमें आप लोग जो है आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते हैं। अब मैं आपको इसका जो नोटिफिकेशन आया हुआ था उस नोटिफिकेशन को थोड़ा सा पढ़ के एक बार समझा देना चाहता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है आप लोगों का 24 से 26 तक एग्जाम हुआ था। दूसरा औपबंधिक जो है आपका 16 सितंबर से दिया गया था और यहाँ पे दिनांक 5 सितंबर से लेकर 11 सितंबर तक और 18 सितंबर से लेकर दिनांक 20 सितंबर तक उम्मीदवार को आपत्ति करने का आमंत्रण दिया गया। दो बार दिया गया था आप लोग को, पहला औपबंधिक के लिए और ये दूसरा औपबंधिक के लिए, आंसर की के लिए। ठीक है, अब प्राप्त आपत्तियों के विषय विशेषज्ञों की समिति के द्वारा समीक्षा की गई और समीक्षा के उपरांत कुछ विषयों में द्वितीय औपबंधिक उत्तर में संशोधन किया गया। जो जो संशोधन हुआ मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और तत्पश्चात विषय विशेषज्ञों की समिति के द्वारा तैयार किया गया अंतिम आदर्श उत्तर कुंजी जो है 15 अक्टूबर को डाल दिया गया है आपके वेबसाइट पे। ठीक है, आप लोग नहीं देखे तो जाके चेक कर लीजिएगा, ये बीपीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट है। लेकिन यहाँ पे ये चीजें कहा गया है कि आप लोग यहाँ से मैच कर लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे ये चीजें कहा गया है कि जो आंसर की यहाँ पे अब दे दिया गया है, है ना, ये विषय विशेषज्ञों के द्वारा दिया गया है, तो उसको अब सही माना जाएगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो यहाँ पर अब सवाल उठकर ये आ रहा है कि जब आंसर की में अब बदलाव नहीं होगा तो क्या कट ऑफ में बदलाव होगा? देखिए ये सवाल उठेगा। अब देखिए कट ऑफ में अगर एक दो क्वेश्चन को लेकर, एक दो क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन तक भी अगर आप चले जाइएगा तो कट ऑफ पे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि कट ऑफ अप्रॉक्स वही रखा जाएगा, है ना। कोई फाइनल कट ऑफ थोड़ी ना टीचर बता रहे हैं, कोई फाइनल कट ऑफ तो भाई कौन बताएगा, ये बीपीएससी का काम है बताना कि इतने कट ऑफ पे हम यहाँ पे लेंगे, है ना। तो अभी जितने यूट्यूब पे आप लोगों को यहाँ पे कट ऑफ का वीडियो देख रहे हैं, ये अप्रोक्सीमेट एक्सपेक्टेड माना जा रहा है, मतलब कि वो उनके अनुसार वो कट ऑफ जा सकता है। तो कट ऑफ में यहाँ पे देखिए मेरे ख्याल से कोई बदलाव नहीं होगा। ठीक है, हाँ, आपके जो मार्क्स हैं वो एक नंबर ऊपर जा सकते हैं, दो नंबर ऊपर जा सकते हैं, तीन नंबर ऊपर जा सकते हैं। जितने क्वेश्चन आपके इस फाइनल आंसर की में सही हुए हैं उतने मार्क्स मिलेंगे। लेकिन वहीं पे अगर इनका सुधार करके दिया गया है और तो बहुत सारे छात्रों का जो है ना यहाँ पे आंसर की नीचे भी आया है, यानी कि गलत भी हुए हैं।
तो उनका मार्क्स घटेगा। आपका मार्क्स बढ़ सकता है और घट सकता है इस आंसर की के बदौलत, लेकिन यहाँ पे आप लोगों का कट ऑफ में कैसे क्या बदलाव होगा? कट ऑफ अभी थोड़ी ना यहाँ पे जारी किया गया है आयोग के द्वारा। आप अपना ओएमआर डाउनलोड कीजिए, ओएमआर का लिंक अभी भी वहां पे पड़ा हुआ है, ओएमआर डाउनलोड कीजिए, चूंकि 15 अक्टूबर तक था, आप लोग चेक कर लीजिएगा, है ना। आप लोग का ओएमआर यहाँ पे डाउनलोड कीजिए, उससे मिलाइए कि कितना क्वेश्चन आपका सही हो रहा है, है ना। और उन टीचर्स के अनुसार जिनसे आप पढ़ते हैं या फिर जो भी यूट्यूब पे कट ऑफ के वीडियो डाले हैं उनके अनुसार अपना मैच कीजिए कि कितना उत्तर जो है आपका सही हो रहा है, क्या आप उस कैटेगरी क्राइटेरिया में रहते हुए यहाँ पे इस कट ऑफ को पार कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ये एक एक्सपेक्टेड है, लेकिन बीपीएससी जब RESULT देगी तो यहाँ पे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि क्या कट ऑफ गया है BPSC TRE 1 का। अब यहाँ पर RESULT की बारी है कि RESULT कब तक आएगा सर, तो एक न्यूज़ नोटिफिकेशन निकल कर आ रहा है, मैं आपको यहाँ से दिखलाना चाहता हूँ। क्योंकि ये जो न्यूज़ नोटिफिकेशन है आज के हिंदुस्तान खबर से ही अपडेट किया गया है। एक से दो दिन में शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का निकल जाएगा RESULT. जी हाँ, चूंकि देखिए एक लाख सत्तर हजार की बहाली की प्रक्रिया चल रही थी और ये RESULT अगले एक से दो दिन में आ जाएगा। पंद्रह अक्टूबर तक इसका RESULT निकलने के प्रस्तावित यहाँ पे रखा गया था, और लेकिन तैंतालीस विषय थे एक्चुअली यहाँ पे, तैंतालीस विषय अलग अलग मेरिट लिस्ट बन रहे हैं, अड़तीस जिलों का ये मेरिट लिस्ट बनना है, ठीक है। अब यहाँ पे अभ्यर्थियों के जो पसंद के तीन जिले हैं, है ना, पसंद के तीन डिस्ट्रिक्ट भी दिए गए हैं। इसके बारे में आपको मैंने बताया था स्टार्टिंग में, जो आप लोगों ने प्रायोरिटी अपनी दी थी कि हमें यहाँ पे पहले ज्वाइनिंग दीजिए, तो उसको भी ध्यान में रखा जा रहा है। उसको ध्यान में रख के आपका मेरिट लिस्ट जो है करीब सोलह सौ चौंतीस मेरिट लिस्ट बनकर तैयार होगा, ठीक है। RESULT निकलने के बाद यहाँ पे अनुमानित समय से अधिक समय लग रहा है, इसलिए सूत्रों की माने तो एक से यहाँ पर एक ही अंक पर इतने अधिक अभ्यर्थी हैं कि यहाँ पे मेधा सूची बनाने में इनको जो है दिक्कतें हो रही हैं। तो भाई देखिए, अगर दिक्कत हो रहा है तो पहला ज्वाइनिंग जरूरी नहीं है कि हमें अपने जिले में ही दीजिए, आप कहीं भी दीजिए, ज्वाइनिंग करवाइए। ये सब तो यहाँ पे जो बातें कही जा रही हैं ये सब तो बस बरगलाने वाली बातें हो गई कि हम देंगे देंगे, जल्दी देंगे जल्दी देंगे कर रहे हैं आप लोग। तो ये ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग उसी तीन जिले में दें, पूरे जब जिला वाइज हो रहा है आपका नोटिफिकेशन ये आउट हुआ है तो आप कहीं भी दीजिए, पूरे बिहार के जिलों में कहीं भी इनको ज्वाइनिंग दीजिए, जाना पड़ेगा उनको नौकरी करना, और वो जाएंगे भी। किसी को नौकरी मिलता है तो क्या वो रोहतास में नहीं आएगा? किसी को नौकरी रोहतास वालों को मिलता है तो क्या वो मधुबनी नहीं जाएगा, मुजफ्फरपुर नहीं जाएगा या पूर्णिया नहीं जाएगा? जाएगा, बिल्कुल जाएगा। तो ये मेधा सूची बनाने के क्रम में ये देरी हो रही है, इनको लेकर इन्होंने ये एक्सक्यूज आज दे दिया है। आपको बता दें कि यहाँ पर आ, साथ ही साथ देखिए जो क्रमांक निर्धारण करने के लिए उम्र के साथ साथ नाम के वर्ण तक का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, यानी कि जो आपका मेरिट बन रहा है उसमें भी ध्यान देना पड़ रहा है। जो वो बहुत सारे लोगों का जो है ना सेम मार्क्स आ गया, तो सेम मार्क्स आ गया तो वहां पे जो है आपका मार्क्स के बाद जो है चेक किया जाता है आपका एज, एज में भी अगर सेम आ गया तो फिर आपका अल्फाबेटिकली नेम चेक किया जाता है कि आपका जो है नेम जो है वो किस अल्फ़ाबेट में, मतलब कि उसके अनुसार तो जाके जो है तब आपका मेरिट में नाम दिया जा रहा है, तो उनको प्रायोरिटी मिलता है। तो यहाँ पर एक से दो दिन और लग सकेगा यहाँ पर बीपीएससी कहना। लेकिन ये जो चीज़ें हैं जो अपडेट दी गई है, ये मैं आपको बता दूं कि ये जो अपडेट है ये दो तीन दिन पहले से ही बातें की जा रही हैं। और आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं यहाँ पे कि जो भी आपका इसके RESULT को लेकर अपडेट है आज, यानी कि हो सकता है कि आज रात तक जो है बारह बजे तक यहाँ पर आप लोग का RESULT भी घोषित कर दिया जाए। और ये पहला RESULT आपका आएगा ग्यारह से बारह वाले छात्रों का, फिर उसके बाद अगले दिन नौ से दस वालों का RESULT दिया जाएगा। और बीस अक्टूबर तक जैसा कि संभावित तिथि है कि कक्षा एक से पाँच में जितने लोग शामिल थे उसका RESULT यहाँ पे दे दीजिएगा, प्रकाशित कर दिया जाएगा। अब आपको बता दें कि बीपीएससी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक अभ्यर्थी के साथ साथ प्राथमिक शिक्षक अभ्यर्थियों का RESULT तैयार करने में भी जुटा हुआ है। जी हाँ, जैसे कि आपका वन टू फाइव के मैंने बात किया। इस मामले में बीएड अभ्यर्थियों की ओर से दायर याचिका पर शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी हुई। उसके दौरान खंडपीठ के द्वारा मुख्य न्यायाधीश ने बेंच में स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर करने के कारण यहाँ पे और विलंब हो गया चीजें। बीस अक्टूबर तक संभावित तिथि बताया जा रहा है। यहाँ पे मैंने बोला आपको कि सुनवाई होनी है। अब बीस अक्टूबर के बाद ही आपका इसका वन टू फाइव का RESULT दिया जाएगा। लिहाजा कोर्ट का निर्णय आने के बाद ही आपका प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति का RESULT आ सकता है। ऐसे में पहले चरण में केवल माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का RESULT जारी किया जा सकता है। आपको ये सारी डिटेल मैंने एक एक करके सबको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है, ठीक है। अब RESULT कब आएगा और कट ऑफ पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपके मार्क्स पे प्रभाव पड़ सकता है। आपका मार्क्स एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपके कितने मार्क्स घटे हैं या बढ़े हैं आपके अनुसार, ठीक है, आपके अनुसार। ऐसा नहीं कि दूसरे का वीडियो देख के आप लोग ये सोचिएगा यही कट ऑफ है। और संभावित कट ऑफ यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने बनाया है, भरमार पड़ा हुआ है कट ऑफ का वीडियो का बना हुआ यूट्यूब पे, तो उस चीज़ का ध्यान में रखिएगा। एक न्यूज़ और अपडेट आ रहा था दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ इस चीज़ को लेकर। कल जो आपकी समीक्षा बैठक हुई थी, है ना, उसमें शिक्षा विभाग ने इस बैठक को अध्यक्ष महोदय हैं के के पाठक, यहाँ पे इन्होंने जो है सारे चीज़ों को देखा है और तीन चीज़ों का अपडेट मैंने कल वीडियो में बताया भी था कि एक तो वैसे अभ्यर्थी जो कि अस्थायी कार्यकारी व्यवस्था के तहत यहाँ पे प्रमोशन की बात हो रही है, उस पर भी उस पर भी विचार विमर्श हुआ है, उसका भी अपडेट आप लोग को जल्दी देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, है ना। और बहुत ही जल्द आपका बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से बहुत ही जल्द प्राथमिकी और प्लस टू स्कूलों के शिक्षकों के चयन की अनुशंसा करने भी यहाँ पे जा रहा है। तो ये आपके RESULT को लेकर भी यहाँ पे बातें हुई हैं और इनके ज्वाइनिंग को भी लेकर, यानी कि जो नियुक्ति दिए जाएंगे उनको भी लेकर। तो इसके मद्देनजर अनुशंसित होने वाले अभ्यर्थियों के दस्तावेजों के सत्यापन के लिए जिला स्तर पर बाकायदा कैंप लगाने का प्रस्ताव भी बोला जा रहा है। तो जिस जिस जिले में देखिए यहाँ पे आपको एक तो डीआरसीसी में आपको जाके आपका नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। एक तो है ना ज्वाइनिंग का अपडेट दिया, योगदान करने की अपडेट दिए जाएंगे, उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं मैंने लास्ट वीडियो में आपको बता दिए हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको कैंप की अब बात की जा रही है कि यहाँ पे कैंप लगाकर नियुक्ति पत्र दिया जाएगा या फिर योगदान करवाया जाएगा आपसे। इसके साथ ही साथ एस सी आर टी है ना के जरिए इनके प्रारंभिक प्रशिक्षण का भी योजना बनाया गया है। इस समीक्षा बैठक में ये चीज़ें निकल कर आई हैं, यानी कि आपकी ज्वाइनिंग होगी यहाँ से, मान लीजिए है ना, आप योगदान करेंगे तो ठीक छः महीने के लिए आपको ट्रेनिंग पे भी भेजा जाएगा, जहाँ पे S C R S C E R T के जरिए आपको प्रारंभिक शिक्षकों का यहाँ पर जो है योजना बनाया जा रहा है ट्रेनिंग को लेकर, प्रशिक्षण को लेकर, प्रारंभिक प्रशिक्षण को लेकर। तो ये एक अपडेट है दोस्तों यहाँ से, जो कि मुझे आप तक साझा करनी थी। तो ज्वाइनिंग के बाद का ये अपडेट है, लेकिन अभी छात्र इंतजार कर रहे हैं RESULT का, तो जल्द ही आज आप लोगों का कुछ RESULT देखने को मिल जाएगा। मुझे लगता है कि क्लास 11 से 12 तक का जो है RESULT है आज एनी हाउ रात तक आ सकता है। ये जो सूत्र बता रहे हैं हमारे, वो वहाँ से हमें पता चल पाए। अब देखिए जो भी होता है हम आप तक साझा करते रहेंगे अपने वीडियोज़ के माध्यम से। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको ये थोड़ा सा क्वेश्चन देख लीजिएगा। ये जो है पुरुष सामान्य अध्ययन वाले अंतिम आंसर को जो बदलाव किए गए हैं, ये कुल छः प्रश्न हैं जो कि बदले गए हैं। और एक आ, मैंने आपको दिखाया अभी थोड़ी देर पहले कि ये जो है कंप्यूटर साइंस का है, जो कि यहाँ पर डिलीट किया गया है इन क्वेश्चन को। तो ये क्वेश्चन का आपको मार्क्स मिलेगा, ठीक है, जो डिलीट किया गया है। अब जो सुधारे गए हैं उसका भी मार्क्स मिलेगा, लेकिन उस सुधार में बहुत सारे छात्रों का क्या हुआ है कि वो क्वेश्चन सही था, अब गलत हो गया है, तो गलत हुआ है तो मार्क्स उनका घटेगा। तो ये मार्क्स बढ़ने और घटने की चर्चा है, ठीक है। मार्क्स बढ़ेगा या तो घटेगा, लेकिन कट ऑफ पे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, जान लीजिएगा। जो कट ऑफ होगा वो कट ऑफ तय होगा आयोग के द्वारा। उस कट ऑफ को अगर जो पार कर गया बढ़ने से या घटने से तो वो पास है या फेल है, ये जानकारी है यहाँ से, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों ग्रुप में भी। जय हिंद, मिलेंगे अगली वीडियो में।